इस्राइल ने हमास के कबजे वाले गाजा में जब से अपना सैनने अभिहान चलाया है तब से फिलिस्तीन के कई चरमपंथी संगठन सक्रिये हो गए हैं इतना ही नहीं इरान के समर्थन से ये संगठन इस्राइल पर हमलावर भी हैं एक दो नहीं बलकि कई संगठन अकेले इस्राइल पर हावी हैं हमास के लड़ाकों के अलावा लेबनान का हिजगुला, भूती विद्द्रोही तो वही इराक और सीरिया के कई प्रतिरोधी संगठन सब एक जूट होकर इस्राइल पर तूट पड़े हैं अब इराक के इस्लामिक प्रतिरोध ने दावा किया है कि उसके लड़ाकों ने इस्राइली कबजे के खिलाफ अपने निरंतर अभियानों के तहर्ट हाइफा तेल बंदरगा को निशाना बनाया है लड़ाकों ने दो ड्रोन्स की मदद से इस्राइली कबजेवाले फिलिस्तीनी इलाकों में हाइफा के तेल बंदरगा पर बड़े नुकसान का दावा किया है इसके अलावा इराग के मिलिशिया ग्रूप ने कबजे वाले इलाकों में तीन इसराइली टार्गेट्स पर भी हमला करने का दावा किया है संगठन ने बताया कि पिछले 72 घंटों में एक महतोपून लक्ष और एसकेलाउन तेल बंदरगाह के अलावा एसकेलाउन में एक और लक्ष पर हमला किया है इराक के इरान समर्थित संगठन ने ये भी दावा किया है कि उसके लड़ाकों ने बियरल साबे में हजरी में रपोर्ट पर भीशन हमला किया साथ ही ड्रोन के साथ कबजे वाले गोलन में याडन अड़े पर सटीक वार किया है इराकी प्रतिरोध ने अपने बयान में कहा कि ये हमला इसराइली कबजे का विरोध करने गाजा में लोगों के समर्थन समेथ फिलिस्तीनी नागरीकों के खिलाफ इसराइली नरसंगार के जवाब में है जब तक इसराइल गाजा में खून खराबा जारी रखता है तब तक वो अपना आकरामक रवाईया जारी रखेगा इससे पहले इराग के इस चरमपंती संगठन ने इसराइली कबजे वाले इलाकों में दक्षणी योनटन बैरिक को निशाना बनाया था इसके अलावा लड़ाकों ने कबजे वाले फिलिस्तीनी इलाकों में तिबरियास जील के उत्तर में जायोनी अलिफलिट बेस को निशाना बनाया था दावा है कि इस हमले में IDF के कई सैने किया तो घायल हुए हैं या फिर मारे गए हैं हाला कि इसराइली बलो ने इस पर चुक्पी साधी हुई है हाल के महिनों में इराग के एक प्रमुक गुट इस्लामिक रिजिस्टेंस ने इसराइली ठिकानों पर हमलों की एक जड़ी ची लगा दी है बताया जाता है कि इस मिलिशिया ग्रूप को अपने मकसद में कामियाबी भी मिली है इसराइली रक्षा बलो को चौतर्फा हमलों का सामना करना पड़ रहा है दावा किया जा रहा है कि इराणी मदद के बूते ये संगठन इसराइल पर हवी है इरान इसराइल से सीधे युद्ध लड़ने के बजाए प्रॉक्सी वॉर के जर्ये अपने हित साथ तनजर आ रहा है इसराइल लगातार ये कह रहा है कि मिडलीस्ट में भड़कती इसाग को बढ़ाने में इरान का बड़ा रोल है आदेकी हिराक का मिलीशिया ग्रूप इसराइल हमास युद्ध की शुरुवात के बाद से कबजे वाले इलाकों में मौझूदा इसराइली लक्षों के खिलाब कई अभियान चला रहा है